Canada के अंदर 2024 के अंदर कौनसी बुजनसे थ्राइफ करेंगे, ग्रो करेंगे, किस बुजनसे में, किस इंडिस्ट्री के अंदर उपर्चिनिटीटीज है, और अगर आप इस इंवेस्टर, as in business immigrant, और या आप अनिडा में अरड़ी रहते हैं, PR पे रहते हैं, citizen रहते हैं, या अम पुस पांच industries of businesses के बारे बात करेंगे, जो Canada के अंदर major, ग्रो करेंगे 2024 के अंदर, right, जो परी इंडिस्ट्री जो है, इसकी बहुत सादर डिमांद इक Canada, आप भी सुंगते होगे, I'm sure कि बाकी वीडियोस भी आपने तेखा होगा, वो है real estate or construction की industry, right, real estate, क्युकि Canada में ग गर कम हैं, लोग जादा बरते जारें, जिससादा सब लोग रोग करें ना, गर उससे आप से मैस ली पर पारें, मैं बहुत सार लोगों को जानता हूं, जो लास 10 years के अंदर, इस इंडिस्ट्री के अंदर अंदर एंटर है, और they have grown their businesses, right, real estate में और construction में बहुत तरा की businesses हो सक जो basically गर के around होती है, construction focused होती है, right, उसमें आप दूरन देखेंगे, और Canada की population रोग नहीं रहेंगे, ये कहेगे, Canada की government के plan है 2030 तक, उसके पर implement हो रहा है, उसकी वज़ा से aggressive गर चाहिए, like you know, construction services चाहिए, in fact, like you know, कुस provinces में तो construction में बहुत नहीं रहें, right, Canada में दो किसम के आपता जा रहा है, Amir लोगों के लिए और educated लोगों के लिए, इसी वज़ा से overall, construction में, whole building के दाओ एक major major boom है, जो अगर आप leverage कर सकते हैं, the October 24 के अंदर, industry sector को देख रहे हैं, internet के लिए, second, कौन सा second sector, after construction in real stage, जो fast growing है, Canada के, healthcare, healthcare, जो है एक fast growing sector है, Canada, EPA के Canada की, okay, premise हो ही है, basis हो ही क्यों, क्यों, क्यों के population जब increase हो रही है, जादा लोगों को doctor चाहिए, जादा pharmacies चाहिए, जादा physio चाहिए, जादा x-ray यह चाहिए, जादा ultrasound के निचाहिए, Canada के ने seniors की population बढ़ रही है, toh seniors की population में seniors हो होते हैं, जो health care को जादा use करते हैं, जो generally healthcare की demand भी बहुत जादा यह जो तरह नर्फ ऐटेशुनर्स हो गए पहुत बड़ी private industry इससे अधी country और शौस्टोड्चोड हो गए दौक्टर्स गोगे को जिरे गवें भादी अगर अगर आपने एक्साय का काम का और तो आप ग्रमें ले सकते हैं ग़ें एक्साय के राओं अल्ट्रसांड के रहाओं blood test किया रहा हूँ और गर्मेंट करती हैं और अगर आपका healthcare का background है तो healthcare is a very very fast booming industry और तो major जाय एक तो definitely like seniors की population increase हो रही है एक second जाय जाय है immigration की वजाऊ से overall population increase हो रही है तीसरी industry third industry जो basically fast growing है वो है transportation और logistics की industry तो transportation और logistics जो है उसमें हम अकसर सुनते हैं कि truckers की कमी है truck जादा नहीं हमारे पात Canada का वसका है Canada ही हुट बड़ा country है और जब बड़ा country है आप से रफ East to West देखे है North to South देखे है बहुत vast country है like one of the largest countries in the world है by the landmass right so वो को दूर दूर रहे दे और जो seaports है इस सारा seaport आएक पड़ता है Montrean के अंदर एक East में पड़ता है West में पड़ता है तो जो inland सारा सामान आता है वो आता किसके थ्रुकिंग के थ्रुकिंग के थ्रु आता है रेल्बे के थ्रु आता है इसके इन्टर सिंटी डिलिवरी भी होती है एक तो overall e-commerce की और digital and online commerce का ब्रुथ है एक ब्रुदा है यह कानदा एक 100 बड़ा कर्ठी है और एक वजाए यह के और वरल population, जो है lot, any kind of transportation any kind of logistics कि अमें रे एक यह industry growth face के ब्ड़ता इसके ब्लुपर्टुनिटी है, जो दिन धर इसके बहुता ब्रुदिटा आता ब्लोटनी है Canada के अंदर seniors की population increase होती जाए, इसी वज़ा से aggressive immigration plans है, क्योंकि Canada की जो population है, वो जो काम करने वाले की population है, वो आप basically 50s and 60s बे आवे हैं, majority काम करने वाले की population, senior care के अराउंड आप देखेंगे ना की बहुत amazing opportunity, senior care के अराउंड है, अगर आप investor है, अगर आप multi-family के इनवेस्ट करना चाहते हैं, senior roles की बहुत-बहुत अच्छी demand in market के अंदर, अगर senior roles की नहीं ना, it's basically like, you know, in terms of senior services, like, you know, in terms of your, all the support services, GPB support services and senior care के अराउंड, सबकी demand increase होती जाड़ी है, seniors जो है ना, वो पैसे खर्च भी करते हैं, उनको services की need भी है, it's a growing market, और मैं personally आपको recommend करूँ कि अगर आपको इस space ने पसंद है space, मैं किसी को लिए उता हूँनोंने seniors की help के लिए technology कपनी बनाएए, यह जाते है seniors की गर में, computer सही करने से लेके, computer setup करने से लेके, TV लगाना, speakers लगाना, home automation system, security, यह सिरफ focus करते seniors को as a market, senior care services से लेके, home care services में, seniors के around, जितनी भी businesses हैं, वो boom कर रहे हैं, वो grow कर रहे हैं, they have an immense opportunity in the future, पांच पे नमबर पे, जो industry like Canada के अंदर, fast grow कर रहे हैं, वो basically है retail की industry, तो हुआ यह है कि retail जो है न वो consistently grow करता जा रहे है, अब वो क्यों, उसकी बज़ा क्या है, उसकी वज़ाए एक simple reason है, कि population increase हो रहे हैं, आप per capita, Canada के अंदर restaurants देखे, 20-30 साम पहले हैं, और आज देखे, क्यों, क्योंकि लोग गर गर पे खाना तो हम बना रहे हैं, बाइर जादा खा रहे हैं, जब वो बाइर जादा खा रहे हैं, तो जाहरी सी बाते restaurants की, take-out kitchens की, इनकी demand increase हो रहे हैं, मैं आपको interesting चीज़ मताओ के, आप retail की बड़ी market हो गए है, कि सनागर आप इसे सागा जाते हैं, तो आपको पूरा plaza मिलता है, जिसमें सिर्फ ethnic food है, मतलब कि Indian, Pakistani, Arabic food मिलता है, 50-60 से जादे दो आने हो कर, imagine करें कि Canada के अंदर चुके, एक immigration population आ रही है, ओरा population increase हो रही है, इसकी विजा से retail इंडस्ट्री थ्राइफ कर रही है, ग्रो कर रही है, उसकी demand increase हो रही है, रही है, तो retail industry इस विजा से भी थोड़ी बहुत like, you know, risk, कम रिसक होता है, क्योंकि तो रही है, प्रिटेल आपको रेटेल ने बैगराण नहीं भी हो, अगर रही है, तो retail industry का फाइदा यह है, कि it can take people from outside, right, so retail industry is growing, retail में आप इन्वेस्ट करें Canada में, right, and there's a lot of opportunities in it, right, मैं six आपको industry देंगे as a bonus one, right here, जिसको Canada में growth मिल लेगे, उसमें enter होना hard है, it requires capital, और उसमें भी tremendous growth है, और जो bonus जो है, जो bonus six industry में आपको दूँगा, वो है basically clean technology की industry, clean technology की example यह कि Canada अभी Edmonton के पास half a billion dollar का hydrogen powered energy का plant लगा है, right, Canada की government major incentive दे रहे है clean energy को, right, wind से generate होती, energy जो solar से generate होती, energy जो hydrogen से generate होती, यह industry में capital आपको जादा चाहिए होता है, क्योंकि बाई यह इन businesses को start करने के आपको पैसा चाहिए, but इस industry में government incentivize कर रहे हैं, यह grants available हैं बहुत सारी, clean tech क्योंकि Canada future में अपने आपको एकता से environmentally friendly मुल्क देखता है, वहाँ जहां पर fossil fuels कम हैं, जहां पर गंद अलूदा, noise pollution, air pollution, water pollution यह सारी चीज़ें कम हैं, तो government major incentivize कर रहे है, clean tech को, आपको एक example देता हो कि multi billion dollar की, Japan की Honda कर भी, multi billion dollar की investment करने वारी है Canada में, वह क्यों करेंगी Canada में, यह क्यों करेंगी Canada की government incentivize कर रहे है, tax makes दे रहे हैं, grants दे रहे हैं, research and development के विले पैसे दे रहे हैं, तो अगर आप clean technology के around हैं, आप इस पीस को समझते हैं तो यह एक बहुत अच्छा space है आप के लिए रहे हैं, hopefully आपको आपको आज अच्छी वीडियो अच्छी लगी होगी, तो comments में चाहिए, if you have any questions like, share or subscribe कीजिए, I mean, आपको हमाई से help चाहिए कोई, तो आप जा जा सकते हैं, नो, ठीक and WTIQ, lotic.com के ओपर and we'll be happy to help you, thank you.